हेलो स्टूडेंट, मैं Uttam dwivedi, आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कि लेंसों के द्वारा प्रतिबिंब कितने प्रकार के बनते हैं और किस लेंस से कैसा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। देखिए, प्रतिबिंब बनाने से पहले हम लोग प्रतिबिंब बनाने के नियमों को पहले समझते हैं। देखो, प्रतिबिंब बनाने के हम लोगों ने दर्पण में नियम पढ़े थे, इसी प्रकार से प्रतिबिंब बनाने के लेंस में भी नियम होते हैं। तो प्रतिबिंब बनाने के नियम पहले जानते हैं। देखिए, प्रतिबिंब बनाने के तीन नियम होते हैं और तीनों नियम में से किन्हीं दो नियम को हमें फॉलो कराना होता है। कहने का मतलब है प्रतिबिंब कब प्राप्त होगा? जब वस्तु से कम से कम दो किरणें जाकर किसी बिंदु पर मिलेंगी और यदि वस्तु से किरणें निष्कासित होकर उनका अपवर्तन होगा और उसके पश्चात यदि दो किरणें किसी बिंदु पर मिलेंगी तो वहां पे हमें क्या प्राप्त होगा? प्रतिबिंब प्राप्त होगा। तो देखो, प्रतिबिंब बनाने का पहला नियम यह होता है कि यदि कोई लेंस है, मान लेते हैं यह उत्तल लेंस है, तो इस लेंस का कहीं ना कहीं प्रकाशिक केंद्र होगा। तो प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो रेखा होती है वह बिना विचलित हुए सीधी निकल जाती है। पहला नियम क्या कहेगा कि प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो प्रकाश की किरण है वह बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित हो जाती है। यह पहला नियम होता है। फिर दूसरे नियम की यदि बात करते हैं तो दूसरा नियम होता है कि यदि लेंस का हम मुख्य फोकस मान लें कि यह एफ है मुख्य फोकस, तो मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरण अपवर्तन के पश्चात मुख्य फोकस से होकर जाती है। दूसरा नियम क्या होगा कि मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरण अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर जाएगी। इसे हम दूसरा नियम बोलेंगे। तीसरे नियम की यदि बात करें तो तीसरा नियम देखिए यहां पर लिख लेते हैं। तीसरा नियम हम मान लेते हैं यह मुख्य अक्ष, यहां पर यह लेंस है। यदि इसका प्रथम फोकस इस ओर है तो तीसरा नियम देखिए इसी का उत्क्रमणीयता का नियम होगा। कहने का मतलब है जैसे मुख्य अक्ष के समांतर रेखा फोकस से होकर गई है, उसी प्रकार से यदि कोई रेखा फोकस से होकर आती है तो फोकस से होकर जाने वाली रेखा मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। क्या बताया? देखिए, पहला नियम होता है कि प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली रेखा सीधी निकल जाएगी बिना विचलित हुए। दूसरा नियम, मुख्य अक्ष के समांतर होकर आने वाली रेखा मुख्य फोकस से होकर जाएगी। और तीसरा नियम कि मुख्य फोकस से होकर जाने वाली रेखा अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी। अब यह तो उत्तल लेंस में बनाया, तो अवतल लेंस में भी इसी प्रकार से कार्य करेगा। बस वहां पर हम क्या लिखेंगे, मुख्य फोकस से जाती हुई प्रतीत होगी या मुख्य फोकस से आती हुई जो रेखा है वह क्या होगी हमारी, यहां पर मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी।
तो हमको इन तीनों नियमों को याद रखना है। अब देखो, हमें प्रतिबिंब बनाने के लिए इन तीनों नियमों में से किन्हीं दो नियमों से क्या करनी है, किरणें डालनी है। किन्हीं भी दो नियमों को हम फॉलो कराएंगे और उनको हम क्या करेंगे, उस प्रतिबिंब बनाने में किरणों को अपवर्तन करने के पश्चात किसी बिंदु पर मिलाएंगे। तो हम लोग एक एक करके सभी लेंसों के लिए पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं उत्तल लेंस की बात करते हैं। तो देखिए, उत्तल लेंस के लिए प्रतिबिंब बनाने के नियम पहले समझते हैं। तो सबसे पहला उत्तल लेंस के लिए, अब देखिए उत्तल लेंस की यदि बात करते हैं तो उत्तल लेंस के बारे में पहले भी पढ़ाया जा चुका है कि उत्तल लेंस कैसा लेंस होता है। अभिसारी लेंस, इससे पहले वाली क्लास में पढ़ाया था कि उत्तल लेंस कैसा लेंस है, अभिसारी लेंस है। तो यह प्रकाश की किरणों को मुख्य अक्ष की ओर मोड़ता है। अब बात करें उत्तल लेंस में हमें प्रतिबिंब बनाना है तो लेंस में स्थितियां बनानी पड़ेंगी। तो देखिए, यदि हम मान लें कि यह दो उत्तल लेंस है तो इसका मुख्य फोकस इस ओर होगा, तो मान लेते हैं एफ यहां पर है, तो फोकस से दोगुनी दूरी हम लोग ले लेते हैं, तो यहां पर हम लोग ले सकते हैं टू एफ। इसी प्रकार से इस तरफ भी फोकस होगा और उसको हम प्रथम फोकस बोलते हैं, तो यहां पे हम मान लेते हैं कि यह एफ डैश है और इतनी ही दुगनी दूरी पर टू एफ डैश है। अब टू एफ डैश से अधिक दूरी पर कोई हमें जो दूरी पता नहीं उसको हम अनंत मान सकते हैं। ऐसे ही यहां पर भी अधिक दूरी को हम क्या मान सकते हैं, अनंत मान सकते हैं। तो देखो, प्रतिबिंब बनाना है तो प्रतिबिंब बनाने के लिए हमें स्थितियां समझनी पड़ेंगी कि वस्तु कहां पे रखें। तो देखो, वस्तु हम लोग क्या कर सकते हैं, या तो अनंत पे रख दें, तो पहली स्थिति तो यही बनेगी कि वस्तु कहां रख दें, अनंत पर रख दें। दूसरी स्थिति क्या हो सकती है कि वस्तु को अनंत और टू एफ के मध्य कहीं पे रख दें, अनंत और टू एफ के मध्य, तो दूसरी स्थिति यह हो जाती है। फिर तीसरी स्थिति क्या है कि टू एफ पर ही रख दें, यानी कि टू एफ डैश पर रख दें, तो तीसरी स्थिति यह प्राप्त होगी कि हम क्या करें, वस्तु को टू एफ डैश पर रख देते हैं। फिर चौथी स्थिति की बात करें तो वस्तु को हम टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य रख लेते हैं, तो टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य। पांचवी स्थिति की बात करें तो हम कहां पर रख सकते हैं, एफ डैश पर रख सकते हैं। और छठवीं स्थिति, यदि हम इसको प्रकाशिक केंद्र यहां पर मान लें सी है, तो यहां पर छठवीं स्थिति क्या होगी, एफ डैश और सी के मध्य रख दें। इसका मतलब है हमें उत्तल लेंस से कितने प्रकार के प्रतिबिंब प्राप्त होंगे, छह प्रकार के, क्योंकि हमारे पास वस्तुओं की स्थितियां कितनी हैं, छह। एक एक करके समझते हैं इन सभी को। तो हम लोग सबसे पहले अनंत पर रखी वस्तु के लिए ज्ञात करते हैं। तो पहला नंबर हम लोग यहां पर समझते हैं कि यदि वस्तु कहां रखी है, अनंत पर रखी हो, अब देखिए, यदि वस्तु को हमने अनंत पर रखा है तो हम लोगों ने इससे पहले पढ़ा है कि यदि कोई वस्तु अनंत पर होती है तो वहां से आने वाली प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष के समांतर आती हैं सदैव, या आप बोलोगे आपस में एक दूसरे के समांतर होती हैं। क्या बताया कि हम लोग बोल सकते हैं कि यह कोई वस्तु है, इस वस्तु को हम लोग नाम दे देते हैं ओ ओ डैश। अब क्योंकि यह अनंत पर है तो अनंत पर इसकी लंबाई हमें पता नहीं है, निश्चित नहीं है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, इसको डॉट डॉट करके बना दे रहे हैं। अब इससे प्रकाश की किरणें डालेंगे तो पहली प्रकाश की किरण हम लोग मान लेते हैं कि वह प्रकाशिक केंद्र से होकर जाती है, तो हम यहां पर एक किरण डाल देते हैं प्रकाशिक केंद्र से। और अभी बताया कि प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो रेखा है या प्रकाश की किरण है वह कैसी निर्गत हो जाएगी, सीधी। तो हमने क्या किया, प्रकाशिक केंद्र से एक किरण डाली और वह कैसी निर्गत हो गई, सीधी निर्गत हो गई। अब क्या कर रहे हैं, दूसरी किरण डालेंगे। अब देखो दूसरी किरण हमने तीन नियम पढ़े हुए हैं, कौन कौन से तीन, कि प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली रेखा सीधी निकल जाती है, दूसरा मुख्य अक्ष के समांतर वाली रेखा फोकस से जाती है। यदि मुख्य अक्ष के समांतर रेखा डालेंगे तो वह आपस में समांतर नहीं होंगी, और क्योंकि वस्तु है अनंत पर तो रेखाएं कैसी आएंगी, आपस में समांतर। इसका मतलब है हम लोग क्या करते हैं, इसके समांतर रेखा डालते हैं। अब इसके समांतर कौन सी रेखा डाल दें, हम लोग मुख्य फोकस या हम बोल सकते हैं प्रथम फोकस से डाल देते हैं रेखा को। अब प्रथम फोकस से जाने वाली रेखा, अब देखिए फोकस से रेखा गई है तो यह मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी, तो मुख्य अक्ष के समांतर कर देते हैं। अब यदि यह मुख्य अक्ष के समांतर है तो यह कहीं ना कहीं प्रकाश की किरण क्या करेगी, इस किरण को एक दूसरे से काटेगी। कहने का मतलब है ये दोनों किरणें आपस में किसी बिंदु पर मिलेंगी। जहां पर दोनों किरणें आपस में मिल रही हैं वही क्या होगा, इस वस्तु ओ ओ डैश का प्रतिबिंब होगा। तो हम लोग देख रहे हैं ये जो वस्तु की किरणें हैं यहां पर मिल रही हैं, तो इनको क्या करते हैं, मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। हमको प्रतिबिंब प्राप्त हो गया आई I dash. यदि हम ध्यान दें तो ओ ओ डैश मुख्य अक्ष से ऊपर है और आई I dash मुख्य अक्ष से नीचे की ओर है। इसका मतलब है प्रतिबिंब हमें कैसा प्राप्त हो रहा है, उल्टा प्राप्त हो रहा है। अगली चीज अगर हम ध्यान दें तो यहां पर वस्तु बहुत बड़ी है और यदि प्रतिबिंब की बात करें तो प्रतिबिंब आई I dash कैसा प्राप्त हो रहा है, इसकी अपेक्षा छोटा। लेंस के दूसरी ओर है तथा ये किरणें आपस में एक बिंदु पर मिल रही हैं, मिलती हुई प्रतीत नहीं हो रही, मिल रही हैं, वास्तव में मिल रही हैं। इसका मतलब प्रतिबिंब कैसा है, वास्तविक है। तो हम क्या लिख सकते हैं कि यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो जो प्रतिबिंब प्राप्त होगा, प्रतिबिंब वह प्राप्त होगा एफ पर, पहली बात तो ये, और दूसरा एफ पर कैसा प्राप्त होगा, तो वास्तविक वस्तु से छोटा तथा कैसा प्राप्त हो रहा है, उल्टा प्राप्त हो रहा है। क्या बताया कि वास्तविक प्राप्त हो रहा है, क्योंकि ये वास्तव में किरणें मिल रही हैं, वस्तु से छोटा प्राप्त हो रहा है तथा कैसा प्राप्त हो रहा है, उल्टा। और आपको पहले भी हम बता चुके हैं पिछली क्लासों में कि यदि कोई प्रतिबिंब उल्टा है तो वह सदैव कैसा होगा, वास्तविक होगा। तो पहली स्थिति में प्रतिबिंब अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, मुख्य फोकस पर। कैसा प्राप्त होगा, उल्टा और वास्तविक तथा वस्तु से छोटा। अब आते हैं दूसरी स्थिति की बात कर लेते हैं। अब हम क्या करें, वस्तु को थोड़ा और आगे रख दें, और आगे रखने का मतलब है अब अनंत से थोड़ा और आगे ले आए, मतलब अनंत व टू एफ के मध्य रख दें। तो सेकंड स्थिति क्या बना सकते हैं कि वस्तु अनंत व टू एफ के मध्य रखी हो। अब यदि वस्तु अनंत व टू एफ के मध्य रखी है तो इसका प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो हम लोग सबसे पहले वस्तु को बना लेते हैं अनंत व टू एफ के मध्य। तो देखिए ध्यान देते हैं, हम लोग क्या करते हैं कि यहां पर वस्तु को बना लिया अनंत व टू एफ के मध्य। यह वस्तु है, मान लेते हैं ओ ओ डैश। अब यहां से प्रकाश की किरणें डालेंगे और प्रकाश की किरणें कितनी डालनी है, कम से कम दो, दो से अधिक भी डाल सकते हो। लेकिन अगर हम बात करें कौन सी दो किरणें डालें, तो जो क्या करें, प्रतिबिंब बनाने के नियमों को फॉलो करती हैं। तो हम क्या करते हैं, एक किरण डाल देते हैं मुख्य अक्ष के समांतर, ठीक है। अब यह मुख्य अक्ष के यदि समांतर किरण गई है तो यह मुख्य फोकस से होकर जाएगी। तो यहां पर हमने मुख्य फोकस बनाया था, तो यह मुख्य फोकस से होकर जाती है, यह मुख्य फोकस से होकर गई। अब दूसरी किरण हम लोग क्या करते हैं, प्रकाशिक केंद्र से डाल देते हैं। अब यदि प्रकाशिक केंद्र से किरण डालेंगे तो वह क्या होगी, बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित हो जाएगी। तो बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित हो गई। अब यहां पर मुख्य अक्ष से होकर जाने वाली किरण मुख्य फोकस से गई है, प्रकाशिक केंद्र से जाने वाली किरण सीधे निष्कासित हो गई। दोनों किरणें इस बिंदु पर मिल रही हैं और जिस बिंदु पर मिलेंगी उसको हम मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। अब इसको हमने यदि मुख्य अक्ष से मिलाया तो हमको देखो यहां पर मुख्य अक्ष से नीचे प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है और इस प्रतिबिंब को हम लोग यदि बोल दें आई I dash तो कैसा प्राप्त हो रहा है, यह वस्तु ऊपर की ओर है, प्रतिबिंब नीचे की ओर बन रहा है, इसका मतलब उल्टा है।
और किरणें आपस में मिल रही हैं, इसका मतलब वास्तविक है, और वस्तु से कैसा दिख रहा है, छोटा। तो हम क्या बोलेंगे कि यदि कोई वस्तु अनंत व टू एफ के मध्य रखी है तो प्रतिबिंब कहां बनेगा, देखो एफ व टू एफ के मध्य कैसा बनेगा, वास्तविक और उल्टा, तथा कितना है, तो हम लोग देख रहे हैं वस्तु से कैसा है, छोटा है, तो हम बोलेंगे इसको छोटा प्राप्त होगा। तो क्या बताया कि यदि वस्तु कहां रखी है, अनंत व टू एफ डैश के मध्य, तो प्रतिबिंब कहां प्राप्त हो रहा है, एफ व टू एफ के मध्य, कैसा प्राप्त हो रहा है, वास्तविक, उल्टा तथा वस्तु से छोटा। ठीक है, अब आते हैं अगले नंबर पर कि यदि वस्तु को थोड़ा और आगे ले आए, थोड़ा और आगे लाने का मतलब है अब वस्तु को अनंत व टू एफ के मध्य न रखकर टू एफ पर ही रख दें। तो अब हम क्या करते हैं, वस्तु को रख देते हैं टू एफ पर। अब वस्तु को यदि टू एफ पर रखा तो अब हम लोग यहां पर प्रतिबिंब बनाते हैं कि कहां पे प्राप्त होगा। तो हम लोग यहां पर वस्तु को रख लेते हैं टू एफ पर। तो देखो यहां पर हम मान लेते हैं कि यहां पर यह वस्तु रखी है और यह वस्तु कौन सी है, ओ ओ डैश, और कहां पे रखी हुई है, टू एफ पर रखी हुई है, तो हमने इसको बना दिया टू एफ पर। अब इससे भी प्रकाश की दो किरणें कम से कम आपतित करेंगे तो हम क्या करते हैं, एक किरण जो कि मुख्य अक्ष के समांतर जाएगी, एक किरण यह डाल देते हैं। अब मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली किरण अभी बताया था कहां से होकर जाती है, मुख्य फोकस से, तो हम लोग यहां पर मुख्य फोकस से आपतित कर देते हैं। यह फोकस है। पहली किरण कौन सी, मुख्य अक्ष के समांतर जो किरण जा रही है वह कहां से होकर निकल गई, मुख्य फोकस से होकर निकल गई। अब हम क्या करते हैं, दूसरी किरण आपतित करते हैं और दूसरी किरण कहां से डालें, या तो फोकस से डाल दें, और यदि फोकस से डालेंगे तो वह मुख्य अक्ष के समांतर हो जाएगी, या तो हम क्या करें, प्रकाशिक केंद्र से होकर डाल दें, और प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो रेखा है वह क्या होगी, बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित हो जाएगी। अब बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित हो गई। अब ये दोनों किरणें कहीं ना कहीं मिल रही हैं। अब यहां पे इनका क्या प्राप्त हो रहा है, प्रतिबिंब, और यह जो दूरी होती है, यह दूरी होती है देखिए टू एफ, तो हम लोग क्या करते हैं, यहां पर टू एफ बना देते हैं। आप लोग क्या करोगे, स्केल से नाप के बनाओगे कि यह एफ है तो उसी का दोगुना टू एफ, ठीक है। तो वहीं पर आपको क्या प्राप्त होगा, यहां पर प्रतिबिंब प्राप्त होगा। और कैसा प्राप्त हो रहा है, मुख्य अक्ष से नीचे, इसका मतलब है उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। कहां पे है, तो एफ के दोगुने पर, टू एफ पर। इस प्रतिबिंब को हम लोग मान सकते हैं आई आई डैश। अब यदि हम ध्यान दें यहां पर तो वस्तु मुख्य अक्ष से ऊपर है, प्रतिबिंब नीचे की ओर प्राप्त हो रहा है, और क्योंकि ये किरणें आपस में मिल रही है वास्तव में, तो प्रतिबिंब वास्तविक है और कैसा है, उल्टा है। तो क्या लिखेंगे कि यदि कोई वस्तु टू एफ डैश पर या टू एफ पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब भी कहां प्राप्त होगा, टू एफ पर प्राप्त होगा। कैसा प्राप्त होगा, उल्टा, वास्तविक, और क्योंकि समान दूरी पर बन रहा है और यह कैसा होगा, I I dash O O dash के आपस में बराबर होगा। इसका मतलब है आप क्या लिखोगे कि प्रतिबिंब वस्तु के बराबर प्राप्त होगा। तो क्या बताया कि यदि वस्तु टू एफ डैश पर रखी है तो प्रतिबिंब टू एफ पर बनेगा, कैसा प्राप्त होगा, उल्टा, वास्तविक व वस्तु के बराबर प्राप्त होगा। अब क्या करते हैं, अगले नंबर की बात करें यदि, तो देखो अब हम क्या करें, वस्तु को थोड़ा और आगे ले जाएं। कहने का मतलब है अब वस्तु को हम क्या करें, टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य रख दें। यदि वस्तु को टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य रखें तो इसका कहां पे प्रतिबिंब प्राप्त होगा, इसके बारे में चर्चा करते हैं। कहां पे रख रहे हैं, टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य। तो यहां पे हमने वस्तु मान ली, यह वस्तु है कोई, वस्तु का नाम डाल देते हैं ओ ओ डैश। अब यह वस्तु है तो यहां से प्रतिबिंब बनाना है हमको, तो प्रतिबिंब बनाने के लिए फिर से वही बात कि हमको दो कम से कम किरणें डालनी होंगी, आपतित करनी होंगी। तो हम क्या करते हैं, एक किरण मुख्य अक्ष के समांतर आपतित कर देते हैं और मुख्य अक्ष के समांतर वाली जो किरण है वह मुख्य फोकस से होकर जाएगी, तो इस किरण को हम मुख्य फोकस से होकर गुजार देते हैं। यह मुख्य फोकस से होकर गई। अब दूसरी किरण क्या करते हैं, प्रकाशिक केंद्र से डालते हैं और प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो किरण होती है वह बिना विचलित हुए सीधी निकल जाएगी। तो दूसरी किरण हम क्या करें हैं, यहां पर प्रकाशिक केंद्र से डालते हैं। अब प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो किरण है वह सीधी निष्कासित होगी। अब सीधी निष्कासित होने के बाद यदि हम ध्यान दें तो ये दोनों किरणें इस बिंदु पर मिल रही हैं और जिस बिंदु पर मिलेंगी वही क्या होगा, इस वस्तु का प्रतिबिंब होगा। अब इसको हम क्या करते हैं, मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। यदि मुख्य अक्ष से मिलाएं तो हम मान लेते हैं यह प्रतिबिंब क्या है, आई आई डैश है। ध्यान दें तो यह कैसा है, मुख्य अक्ष से नीचे है और वस्तु थी मुख्य अक्ष से ऊपर, इसका मतलब प्रतिबिंब उल्टा है। और यदि हम प्रतिबिंब को देखें तो यह ओ डैश वस्तु है और आई आई डैश यहां पर ध्यान दें तो वस्तु से बहुत बड़ा है और साथ में कैसा है, किरणें आपस में वास्तव में मिल रही हैं, इसका मतलब है प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हो रहा है, वास्तविक। तो क्या लिखेंगे कि यदि कोई वस्तु कहां पे रखी है, टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य रखी हो, तो इसका प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा? हम लोग यहां पे देखें तो कहां प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है, टू एफ व आगे कौन सी दूरी है, अनंत। तो हम लोग बोलेंगे टू एफ व अनंत के मध्य कैसा प्राप्त हो रहा है, वास्तविक उल्टा तथा यदि हम ध्यान दें तो वस्तु ओ डैश है इतनी, लेकिन प्रतिबिंब यदि हम ध्यान दें तो प्रतिबिंब हमको वस्तु से बहुत बड़ा दिख रहा है, तो इसका मतलब है वस्तु से कैसा प्राप्त होगा प्रतिबिंब, बड़ा प्राप्त होगा। तो क्या लिखेंगे, टू एफ व अनंत के मध्य वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से बड़ा प्राप्त होता है। क्या, प्रतिबिंब आई आई डैश। अब हम आते हैं अगली स्थिति में। अगले पॉइंट की यदि बात करें तो अगला पॉइंट क्या है कि अगर हम वस्तु को थोड़ा और आगे ले जाएं, और आगे ले जाने का मतलब है अब हम टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य ना रखकर हम एफ डैश पर ही रख दें। अब एफ डैश पर यदि वस्तु को रख दें तो उसका प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, इसके बारे में चर्चा करते हैं। हम वस्तु को रखते हैं एफ डैश पर, तो मान लेते हैं यह वस्तु है ओ, ओ डैश और यह कहां रखी है, एफ डैश पर रखी है। अब फिर से वही बात कि यदि हमने कोई वस्तु रखी है तो इससे हमको कम से कम दो किरणें आपतित करनी पड़ेंगी और दोनों किरणें क्या हो, यहां पर प्रतिबिंब बनाने के नियमों को फॉलो करें। तो हम क्या करते हैं, एक किरण मुख्य अक्ष के समांतर आपतित कर देते हैं और मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरण सदैव मुख्य फोकस से होकर जाती है, तो यह मुख्य फोकस से होकर गई। दूसरी किरण हम प्रकाशिक केंद्र से डाल देते हैं, तो प्रकाशिक केंद्र से दूसरी किरण डाल देते हैं। अब यह प्रकाशिक केंद्र से होकर जाने वाली जो किरण है वह बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित हो जाती है। अब यदि हम यहां ध्यान दें तो दोनों किरणें कैसी हैं, बीच में समान दूरी पर हैं, इसका मतलब समांतर हैं। और यदि किरणें समांतर हैं तो अभी बताया पहले प्रतिबिंब में ही कि यदि किरणें समांतर आ रही हैं तो इसका मतलब वस्तु अनंत पर होगी, और यदि किरणें समांतर जा रही हैं तो इसका मतलब प्रतिबिंब कहां बनेगा, अनंत पर। तो हमें प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, अनंत पर। अब यदि बात करें प्रतिबिंब अनंत पर कैसा प्राप्त होगा, तो नीचे की ओर बनेगा, तो यहां पर कहीं आई I dash होगा जो बहुत बड़ा होगा, तो कैसा होगा, वास्तविक व वस्तु से बहुत बड़ा। तो हम क्या लिख सकते हैं कि यदि वस्तु कहां रखी है, एफ डैश पर रखी हो, तो उसका जो प्रतिबिंब है वह कहां प्राप्त होगा? अनंत पर। कैसा प्राप्त होगा? तो वास्तविक उल्टा तथा वस्तु से बड़ा। वस्तु से आप लिख सकते हो बहुत बड़ा। अब ऐसा क्यों? क्योंकि अनंत जो स्थिति है वह क्या नहीं होती, निश्चित नहीं होती। कहने का मतलब कोई निश्चित दूरी नहीं है कि यहां पर हमको प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। अनंत का मतलब है इसकी अपेक्षा बहुत दूरी पर प्राप्त होगा। इसका अर्थ है कि यह प्रतिबिंब कैसा होगा, ओ ओ डैश की अपेक्षा बहुत बड़ा होगा। तो यदि एफ डैश पर वस्तु रखी है तो उसका प्रतिबिंब अनंत पर प्राप्त होगा। अब बात करते हैं अगली स्थिति की कि अब हम क्या करें, वस्तु को एफ डैश व प्रकाशिक केंद्र के मध्य रख दें। तो हम लोग अब अगले पॉइंट पर आते हैं कि यदि वस्तु को थोड़ा और आगे रख दें, कहां पर रख दें, देखिए एफ डैश व प्रकाशिक केंद्र सी के मध्य, एफ डैश व प्रकाशिक केंद्र सी के मध्य। अब हम लोग कहां पे रख रहे हैं, मुख्य फोकस या प्रथम फोकस बोलोगे इसको, प्रथम फोकस व प्रकाशिक केंद्र के मध्य। तो मान लेते हैं यह वस्तु है और यह वस्तु कौन सी है, ओ ओ डैश। ठीक है, अब इस ओ ओ डैश का हमें बनाना है प्रतिबिंब। तो देखिए प्रतिबिंब बनाने के अभी हम लोगों ने क्या किए, वही नियम फॉलो कर रहे हैं। जब से हमने पहले प्रतिबिंब को बनाने से लेकर अभी यहां तक क्या कर रहे हैं, प्रत्येक किरण को प्रकाशिक केंद्र से डाल रहे हैं और मुख्य अक्ष के समांतर डाल रहे हैं। प्रकाशिक केंद्र वाली किरण सीधी निष्कासित हो जाती है, मुख्य अक्ष के समांतर वाली किरण मुख्य फोकस से होकर जाती है। तो हम क्या करते हैं, यहां पर एक किरण मुख्य अक्ष के समांतर डाल देते हैं और मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाने वाली किरण मुख्य फोकस से होकर जाती है। तो इसमें मुख्य फोकस से किरण जाती है, ये मुख्य फोकस से निकल गई। अब दूसरी किरण हम क्या करते हैं, प्रकाशिक केंद्र से होकर डाल देते हैं। अब यदि प्रकाशिक केंद्र से होकर डालेंगे किरण तो यह बिना विचलित हुए सीधी निकल जाएगी, तो यह बिना विचलित हुए सीधी निकल गई। अब यदि यहां पे हम ध्यान दें तो ये किरणें क्या है, दूर जा रही हैं। इसका मतलब है अब यह अगर किरणें दूर जा रही हैं तो ये आपस में तो कभी मिलेंगी नहीं, और यदि आपस में नहीं मिलेंगी तो इनका आगे यहां पर तो कहीं प्रतिबिंब प्राप्त नहीं होगा। तो जब ऐसी स्थिति है कि प्रतिबिंब इस ओर प्राप्त नहीं हो रहा है तो हम क्या करते हैं, इनको पीछे डॉटेड करके मिलाते हैं। अब इन किरणों को हम पीछे डॉटेड करके ले जाते हैं।
अब यदि इनको पीछे डॉटेड करके ले जाएंगे तो ये किरणें कहीं ना कहीं जाकर मिलेंगी। ये किरणें जहां पर जाकर मिल रही हैं वही क्या होगा, इसके प्रतिबिंब की स्थिति होगी। अब क्योंकि डॉटेड करके बनाया है तो ये जो प्रतिबिंब आई I dash प्राप्त होगा वह कैसा प्राप्त हो रहा है, आभासी। ठीक है, ये किरणें डॉटेड करके ऊपर गई हैं, यहां इस बिंदु पर मिल रही हैं, तो यह कैसा प्रतिबिंब होगा, आभासी होगा, क्योंकि वास्तव में नहीं मिल रही हैं। अब हमने क्या किया है, इनको मिलाया है, मिलती हुई इस जगह पर प्रतीत हो रही हैं, तो इसको हम बोलेंगे आभासी। अब यदि देखें तो आभासी हमने बोला हमेशा सीधा होता है, तो यहां देखो मुख्य अक्ष से ऊपर वस्तु है तो प्रतिबिंब भी मुख्य अक्ष से ऊपर ही प्राप्त हो रहा है, इसका मतलब कैसा है, आभासी है और सीधा है। अब यदि बात करें वस्तु से छोटा या बड़ा, तो यहां पे आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि वस्तु से कैसा प्राप्त हो रहा है, बड़ा। तो हम क्या लिख सकते हैं कि यदि कोई वस्तु एफ डैश व सी के मध्य रखी हो, सी के मध्य रखी हो, तो प्रतिबिंब हमको कहां प्राप्त होता है, वस्तु की ओर। अब यहां यह नहीं लिख सकते हैं कि टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य, क्योंकि हमें कोई स्थिति निश्चित नहीं पता है। अभी हमारा प्राप्त हो रहा है टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य, हो सकता है आप यदि प्रतिबिंब बनाओ तो आपका प्राप्त हो टू एफ पर या इसके पीछे, तो यह गलत नहीं है। आपको यह याद रखना है जिस ओर वस्तु रखी है उसी ओर प्रतिबिंब प्राप्त होता है। तो आप क्या लिखोगे, वस्तु की ओर कैसा प्राप्त होता है, तो सीधा प्राप्त होता है। तथा हम लोग यहां पर देख रहे हैं कैसा है, आभासी और वस्तु से बड़ा, तो हम क्या लिख सकते हैं, आभासी तथा वस्तु से बड़ा। तो क्या बताया कि प्रतिबिंब कैसा प्राप्त होगा, आभासी, वस्तु से बड़ा, सीधा तथा वस्तु जिस ओर रखी है उसी ओर प्रतिबिंब प्राप्त होगा। तो हम लोगों ने यहां पर उत्तल लेंस के द्वारा प्रतिबिंब बनना लोगों ने अभी पढ़ा। अब प्रतिबिंब बनना कितना पढ़ा कि हम लोगों ने पढ़ा कि 6 प्रकार के प्रतिबिंब बन रहे हैं और 6 प्रकार के प्रतिबिंबों में से एक प्रतिबिंब हमको आभासी प्राप्त हुआ, बाकी के 5 प्रतिबिंब हमको वास्तविक प्राप्त हुए। अब कहां पे कौन सा प्रतिबिंब प्राप्त हुआ, हमने पढ़ा कि यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी थी तो उसका प्रतिबिंब फोकस पर प्राप्त हुआ। यदि कोई वस्तु अनंत व टू एफ डैश के मध्य रखी थी तो इसका जो प्रतिबिंब है वह टू एफ डैश व या आप टू एफ बोल सकते हो व एफ के मध्य प्राप्त हुआ।
इसके बाद हमने क्या पढ़ा कि यदि कोई वस्तु टू एफ डैश पर रखी हो तो इसका जो प्रतिबिंब है वह टू एफ पर ही प्राप्त हुआ। फिर इसके बाद यदि बात करें कि यदि वस्तु टू एफ डैश, अब टू एफ डैश के आगे रख दें हम, कहां पर टू एफ डैश व एफ डैश के मध्य रख दें, तो इसका जो प्रतिबिंब है वह टू एफ व अनंत के मध्य प्राप्त हुआ। इसके बाद यदि हम लोग वस्तु को और आगे ले जाएं तो एफ डैश पर रख दें तो इसका जो प्रतिबिंब है वह अनंत पर प्राप्त हुआ, अनंत पर प्राप्त होगा। इसके बाद यदि वस्तु को और आगे रख दें यानी कि एफ डैश व सी के मध्य रख दें तो इसका प्रतिबिंब कैसा प्राप्त होगा, वस्तु की ओर प्राप्त होगा। ये जो अंतिम प्रतिबिंब है यह होता है आभासी, लेकिन ये जो बाकी के पांच प्रतिबिंब हैं ये सभी होते हैं वास्तविक। ठीक है, तो क्या बताया कि उत्तल लेंस से 6 प्रकार के प्रतिबिंब प्राप्त होंगे, पांच होंगे वास्तविक और छठवां कैसा होगा, आभासी और वस्तु से बड़ा। अब हम बात करते हैं उत्तल लेंस के बाद अवतल लेंस से प्रतिबिंब बनाने के नियम के बारे में बात करें कि अवतल लेंस से कितने प्रकार के प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। तो देखिए अवतल लेंस की यदि बात करते हैं यहां पर दूसरे नंबर में अवतल लेंस के द्वारा। अब यदि बात करें अवतल लेंस के द्वारा तो देखिए अवतल लेंस के द्वारा केवल दो प्रकार के प्रतिबिंब प्राप्त होते हैं। दो प्रकार के मतलब यह है कि यदि हम अवतल लेंस के सामने वस्तु को रखें तो यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है, अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव फोकस पर प्राप्त होगा। क्या बताया कि यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब फोकस पर प्राप्त होगा, आभासी व वस्तु से छोटा। और यदि कोई वस्तु अनंत की जगह किसी और स्थान पर रखी है, मान लेते हैं यह एफ है और यह टू एफ है, इस तरफ यह एफ है या यह टू एफ है, इसको हम लोग डैश मान लेते हैं। हम कह रहे हैं कि यदि कोई वस्तु अनंत पर है तो उसका प्रतिबिंब सदैव एफ पर प्राप्त होगा, मुख्य फोकस पर। कैसा प्राप्त होगा? आभासी तथा वस्तु से छोटा। लेकिन यदि कोई वस्तु और किसी स्थान पर रखी है, किसी और स्थान रखने का मतलब है कि हम मान लेते हैं इस जगह पर कोई वस्तु रखी है, यह कोई वस्तु है, ओ ओ डैश। तो इसका जो प्रतिबिंब है वह सदैव एफ व प्रकाशिक केंद्र सी के मध्य आभासी व वस्तु से छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है। कैसे? हम लोग देखो यहां पर दो किरणें डालते हैं, एक मुख्य अक्ष के समांतर डाल देते हैं किरण, और आपको पता है कि मुख्य अक्ष के समांतर जाने वाली जो रेखा है वह सदैव मुख्य फोकस से होकर जाती है, लेकिन मुख्य फोकस तो इस ओर है इसका, तो यह प्रकाश की किरण को क्या करता है, फैला देता है। पढ़ाया था कि इसकी कौन सी क्रिया होती है, अपसारी। अपसारी का मतलब है यह किरण को क्या करेगा, फैला देगा। इसका मतलब है यह किरण मुख्य अक्ष से दूर जाएगी। अब मुख्य अक्ष से दूर जाएगी तो इसको डॉटेड करके हम क्या करते हैं, मुख्य फोकस पर मिलाते हैं। दूसरी किरण प्रकाशिक केंद्र से होकर डाल देते हैं, और अभी आपको बताया प्रकाशिक केंद्र वाली जो रेखा होती है वह बिना विचलित हुए सीधी निष्कासित होती है, तो यह सीधे निष्कासित होगी। तो ये दोनों किरणें यदि हम ध्यान दें तो हमको कहां पे मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं, मुख्य फोकस व प्रकाशिक केंद्र के मध्य। और यह हमारा क्या होगा, इस ओ ओ डैश का प्रतिबिंब होगा। कैसा होगा, आई आई डैश वस्तु से छोटा है, सीधा है तथा वस्तु का कैसा है, आभासी है। तो क्या बोल सकते हैं हम लोग कि प्रतिबिंब जो प्राप्त होगा वो प्राप्त होगा आभासी, वस्तु से छोटा तथा कहां है, एफ व सी के मध्य। तो एफ व सी के मध्य, ठीक है। अब यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो अभी बोला इसी प्रकार से प्रतिबिंब बनाना है। यदि कोई वस्तु अनंत पर रखी है तो उसका प्रतिबिंब कहां प्राप्त होगा, फोकस पर, और वह कैसा प्राप्त होगा आपको, वस्तु से छोटा व सीधा और आभासी। तो ये प्रतिबिंब बनाने के कुछ नियम थे तथा प्रतिबिंब बनाना आप लोगों ने पढ़ा। अब इसके बाद हम लोग एक लेंस के फोकस दूरी के लिए सूत्र की बात कर लेते हैं। देखिए यहां पर अगर लेंस के लिए फोकस दूरी के सूत्र की बात करें तो हम लोगों ने पढ़ा है इससे पहले दर्पण के लिए, और दर्पण के लिए क्या पढ़ा था कि वन अपॉन एफ बराबर होता है one upon V plus one upon U. लेकिन यदि हम यहां पर बात करें, मान लें कि लेंस की फोकस दूरी है एफ और वस्तु की दूरी है यू और प्रतिबिंब की दूरी है वी। क्या बताया कि फोकस दूरी है एफ, वस्तु की दूरी है यू और प्रतिबिंब की दूरी है वी, तो लेंस के लिए फोकस का सूत्र होता है वन अपॉन एफ बराबर one upon V minus one upon U.
और इनको हम क्या करते हैं, चिन्ह परिपाटी के द्वारा यूज करके रखते हैं। चिन्ह परिपाटी का मतलब आपको बताया था, जिस प्रकार से दर्पण में उसी प्रकार से लेंस में भी चिन्ह परिपाटी होती है। और चिन्ह परिपाटी में क्या करते हैं, प्रकाशिक केंद्र को मूल बिंदु मानते हैं। इसके दाहिनी ओर जो भी राशियां लेंगे मुख्य अक्ष में वो पॉजिटिव होंगी, बाईं ओर की जो राशियां होंगी वह निगेटिव होंगी, और मुख्य अक्ष से जब ऊपर जाएंगे तो वह सभी राशियां पॉजिटिव और मुख्य अक्ष से नीचे की जो राशियां होंगी वह सभी कैसी होंगी, निगेटिव। तो चिन्ह परिपाटी आपको पहले भी पढ़ा चुके हैं कि दाईं ओर पॉजिटिव, बाईं ओर निगेटिव, मुख्य अक्ष से ऊपर पॉजिटिव और मुख्य अक्ष से नीचे निगेटिव। तो आज हम लोग क्लास में इतना ही पढ़ते हैं, आप लोग इसको पढ़ते रहिए। ये प्रतिबिंब सभी आप अपने द्वारा ही बनाइए, बनाना सीखिए और इनको ध्यान में रखिए कि आपको क्या करना है, एफ और टू एफ को बराबर दूरी पर बनाना है। ठीक है, पढ़ते रहिए, धन्यवाद।